एवरीवन सो आज मैं आप सब लोगों के साथ grocery theme cake का डेकोरेशन शेयर कर रही हूँ। तो ये ऑर्डर ना एकदम अर्जेंट वाला था, हाफ़ के जी पाइनएप्पल फ्लेवर cake का ये ऑर्डर था और एक कप वेनिला प्रीमिक्स से मैंने स्पॉन्ज को पहले ही बेक होने के लिए रख दिया था। और उसके बाद जब तक स्पॉन्ज ठंडा हो रहा था, मैं यहाँ पे टॉपर्स बना रही थी क्योंकि मेरे पास एक और cake का ऑर्डर था सेम डे पे, वो भी अर्जेंट था, semi fondant था, तो टाइम मेरे पास बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन फटाफट से मैंने इस ऑर्डर को भी कंप्लीट किया। तो यहाँ सबसे पहले मैंने वेइंग मशीन बना ली है और इसके बाद जो उस पर ऊपर बोल रहता है जिस पे सामान वगैरह रख के उसका वेट करते हैं, तो उसको मैंने बना लिया है। तो फॉन्डेंट टूल्स हैं मेरे पास, उसका मैं यूज़ कर रही हूँ इनको डिफरेंट शेप्स जो है फॉन्डेंट के उसको बनाने के लिए। और इस cake पे ढेर सारे जो है बैग्स बनाएँगे, यानी कि जैसे ग्रोसरी शॉप में बहुत सारी बोरियाँ होती हैं, उसमें अलग अलग सामान रखा हुआ होता है ग्रोसरी का, उस टाइप से काफ़ी सारी इसमें जो है वो बैग्स हमें बनाने हैं। तो यहाँ मैंने जो वेग मशीन बनाई थी उसका जो बोल है उसको मैंने थोड़ा सा पहले नीचे पानी लगा दिया, उसके बाद मैंने उसको रखा ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए उस पर। और रेड और ग्रीन कलर में मैंने दो बटन्स लगा दिए। अभी तो ये थोड़ा सा मिक्सर के शेप में लग रहा है, मुझे इस पर ग्रे कलर का पेंट भी करना था, बट जैसा कि मैंने बताया कि ये अर्जेंट का ऑर्डर था, बार बार कस्टमर का कॉल आने लग गया था cake को लेने के लिए और तभी मैं फॉन्डेंट के टॉपर्स ही बना रही थी, तो इसलिए मैं फिर उस पर भूल गई करना, मतलब मुझे टाइम ही नहीं मिल पाया। और अभी यहाँ पे ग्रीन कलर की फॉन्डेंट से थोड़ा सा मैंने उसमें मटर के जैसा बनाकर उसको फिल कर दिया पूरे बोल में और अच्छे से इसको मैंने स्टिक कर दिया है, हल्का सा पानी लगा करके, तो ये अच्छे से इस पर स्टिक हो जाएगा। और यहाँ पे ना मैंने फिर डिफरेंट टाइप के जो है बैग्स बनाए हैं, तो इसके लिए वाइट फॉन्डेंट मैंने लिया, उसको मैंने एक रेक्टेंगल पीस में कट कर लिया और फिर एक फॉन्डेंट टूल की हेल्प से बीच में मैंने थोड़ी सी कैविटी बना ली है, जिससे हम इसके अंदर जो है डिफरेंट आइटम्स फिल कर पाएँ। इसमें चावल, दाल, ये सारी चीज़ें बना के इसमें मैं फिल करने वाली हूँ। सब कुछ फॉन्डेंट से ही बनाना है। एक मैंने यहाँ पे वाइट कलर में बैग बना लिया है और अभी मैंने यहाँ पे फिर से वाइट फॉन्डेंट को रोल कर लिया है, जिस और इसे भी मैंने एक स्क्वायर पीस में कट कर लिया, जिस पे जो है मैं इसमें कैलकुलेटर का इफेक्ट देने वाली हूँ। तो इडेबल फूड मार्कर की हेल्प से मैं इस पर मार्किंग करूँगी और होममेड ही है मेरा जो फूड मार्कर है, कैसे बनाया मैंने प्रीवियस वीडियो में तो शेयर किया ही है। तो अभी भी मैं बता देती हूँ, जो मेरे पास स्केच पेन्स जो आते हैं नॉर्मल वाले, उसको जो एक ख़राब हो गया था मेरे पास, उसको मैंने फिर से अच्छे से गर्म पानी में डाला ताकि जो भी उसमें थोड़ी बहुत अगर इंक हो तो वो सब अच्छे से पूरी क्लीन हो जाए। और इसके बाद मैंने ब्लैक जेल कलर में उसको डिप करके और फिर उसकी हेल्प से मैंने राइटिंग का वर्क किया है फॉन्डेंट के ऊपर। कि मैंने यहाँ पे ब्राउन कलर में भी कुछ बोरियाँ बना दी हैं और काम मेरे पास उस दिन काफ़ी ज़्यादा था, तो मैंने मम्मी की हेल्प ले ली थी। फॉन्डेंट में कलर मिक्स करने का काम मैंने उनको दे दिया था और जो इसमें फॉन्डेंट से छोटे छोटे से दाल चावल ये सारे जो इफ़ेक्ट बनाने थे वो भी मैंने उनको ही बनाने के लिए दे दिया, ताकि मेरा काम थोड़ा सा आसान हो जाए और मैं टाइमली ऑर्डर जो है कंप्लीट करके दे पाऊँ। तो यहाँ पे देखिए एक जो बोरी मैंने बनाई थी उसमें दाल फिल कर दी है, किसी में चावल फिल किए हैं और फिर जो भी राइटिंग वर्क है मैं एडिबल फूड मार्कर की हेल्प से उस पर करूँगी।
तो यहाँ पे देखिए cake को मैंने क्रम कोटिंग करके फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। आज मैंने इसकी लेयरिंग आप लोगों को नहीं दिखाई है क्योंकि आ, मेरी सारी वीडियोस में तो वो है ही, आप प्रीवियस वीडियोस में जाके चेक कर सकते हैं अगर आपको देखना हो तो। तो cake का बेस मैं कौन से कलर में रखूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा था और टाइम भी मेरे पास नहीं था तो पहले मैंने cake को वाइट कलर से ही कवर कर दिया। फिर मुझे लगा कि वाइट कलर के भी काफ़ी सारे टॉपर्स हैं, कैलकुलेटर है, वेइंग मशीन है, कुछ बैग्स वगैरह हैं वाइट कलर में, तो इसलिए मैंने ना थोड़ा सा स्क्रैपर पे yellow gel sorry liquid food colour लिया है और बस एक से दो ड्रॉप मैंने यहाँ पे फ़ूड कलर लिया और उसको पूरे cake पर अच्छे से मैंने स्प्रेड कर दिया। और फिर से एक बार स्क्रैपर से मैंने cake को जो है वो प्लेन कर लिया है। साइड पे मैंने जो जिगजैग वाला स्क्रैपर होता है, cake कॉम्ब होती है, उससे मैंने पैटर्न बना लिया और फिर cake टॉप को भी मैंने स्मूथ कर लिया है। कलर देखिए मैंने ऊपर से लगाया है, इसलिए जो प्लेन करते टाइम है वो आ, कलर जो है वो हट गया है, वाइट दिख रही है क्रीम, तो इसलिए मैंने दोबारा से येलो कलर वाली क्रीम को लगाया और फिर से मैंने साइड पे जिगजैग वाले स्क्रैपर से पैटर्न बनाया और cake टॉप को अच्छे से फिनिशिंग कर लिया है। तो ये जो मेरा cake है ये अच्छे से सेट नहीं हो पाया था फाइनल आइसिंग के बाद, इसलिए फॉन्डेंट के टॉपर्स जब मैं लगा रही थी तो मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था कि वो प्रॉपर रहेंगे स्टेबल या नहीं, क्योंकि ना एकदम अर्जेंट ऑर्डर था तो इसलिए टाइम ही नहीं मिल पाया cake को अच्छे से सेट करने का। और अभी छोटे वाले स्टार नोज़ल से मैंने cake पे नीचे बॉर्डर बना ली है वही लाइट येलो वाली क्रीम के साथ। और अभी जो मैंने फॉन्डेंट के टॉपर्स इस पर बनाए थे वो वन बाय वन मैं इस पर प्लेस करती जा रही हूँ। तो मैंने कैलकुलेटर रख दिया है और कस्टमर ने जो शॉप का नेम बताया था उसको भी मैंने फॉन्डेंट पे लिख दिया है एडिबल फ़ूड मार्कर की हेल्प के साथ। और जो मैंने यहाँ पे डिफरेंट बैग्स बोरियाँ जो बनाई हुई थी ग्रॉसरी मटेरियल की, उसको मैं यहाँ पे वन बाय वन cake पर अरेंज करती जा रही हूँ। वेइंग मशीन को भी रख दिया। और फिर बाद में इन सारे टॉपर्स में ना मैंने टूथपिक इंसर्ट कर दी थी ताकि वो बिल्कुल भी अपनी प्लेस से हिले ना, अपनी प्लेस पे वो स्टेबल रहें। तो और ना यहाँ पे देखिए रेड कलर में ना मैंने मिर्च बनाई थी, जो सूखी मिर्च मिलती है ग्रॉसरी की शॉप पे, उसको मैंने रेड फॉन्डेंट से बना लिया है। और फिर मैंने ना सारे टॉपर्स में टूथपिक इंसर्ट की। पहले सिर्फ मैं टॉपर्स को अरेंज करके देख रही थी कि कौन सा टॉपर कहाँ पे सही है, फिर मैंने इनको निकाला उन सबको और फिर इसमें टूथपिक डालने के बाद फिर मैंने इसे cake पर अच्छे से लगा दिया। और यहाँ पे जो फॉन्डेंट से दाल और चावल जो मैंने छोटे छोटे से बनाए थे उसको भी मैं cake पर कहीं कहीं पर डाल दे रही हूँ, सो ना एक रियलिस्टिक वाला थोड़ा सा इफेक्ट दिखे, जैसा किराने की शॉप में होता है ना, सामान थोड़ा बहुत नीचे गिरा होता है, फैला हुआ होता है, उस टाइप से। तो बस इसी के साथ ही cake बन के तैयार है। तो आप लोग आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।